हम लोग क्लास को अभी स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए, और मुझे उम्मीद है कि कल तक का लेक्चर आपको समझ में आ गया होगा। हम लोग मौद्रिक नीति ही कर रहे थे। मौद्रिक नीति से संबंधित रिलेटेड जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो हम लोग देख रहे थे। ये सारे ऊपर के कंसेप्ट निपटाए जा चुके हैं इससे प्रीवियस लेक्चर्स में आपके। अब हम अगला कंसेप्ट उठा रहे हैं, गवर्नमेंट सिक्योरिटी, सरकारी प्रतिभूति क्या होती है, इस पे अब हम चर्चा करेंगे। सरकारी प्रतिभूति पे, what is government security. तो हम लोग आते हैं सरकारी प्रतिभूति पे। क्या होता है सरकारी प्रतिभूति आपका? आपके सामने ये फोटो है, ठीक है। सरकारी प्रतिभूति का मैंने एक बस यहाँ पे आपके सामने लगा दिया है। ये विजिबल दिख नहीं रहा होगा प्रॉपर तरीके से, आपको ब्लर आ रहा होगा, ठीक है। जब पीडीएफ आपको मिलेगा तो आप देखना। कुछ इसी तरीके से उन्नीस में 1963 का आरबीआई की वेबसाइट पे था। मैंने इसीलिए आरबीआई का ही लिंक यहाँ पे रख दिया है ताकि आपको पूरा ट्रस्ट हो कि हाँ ऐसे ही होती है सरकारी प्रतिभूति, गवर्नमेंट सिक्योरिटी आपकी। उन्नीस में कुछ इसी तरीके से जारी होता था, आज भी ऐसे ही कुछ क्या होता है आपका जारी होता है, बस थोड़ा बहुत चेंजेस आपके हो गए हैं, ठीक है। तो good evening to all of you. ऐसे ही सरकारी प्रतिभूति क्या होती है आपकी देखने में आती है। अब ये होती क्या है, इसकी क्या परिभाषा होती है, ये देखते हैं हम लोग कि what is government security, सरकारी प्रतिभूति। तो इसकी परिभाषा निकल के आती है, सरकारी प्रतिभूति, प्रतिभूति गवर्नमेंट सिक्योरिटी, सरकारी प्रतिभूति सरकार सरकार के द्वारा के द्वारा बाजार से बाजार से उधार लेने का यंत्र या साधन होता है। Government security is an instrument, सरकारी प्रतिभूति एक तरह का यंत्र या साधन होता है जिसके द्वारा सरकार मार्केट से उधार लेती है, मार्केट से पैसे क्या करती है आपकी, बोरो करती है, मार्केट से उधारी लेती है सरकार, इसी सरकारी प्रतिभूति के द्वारा, गवर्नमेंट सिक्योरिटी के द्वारा आपका। तो यह एक इंस्ट्रूमेंट होता है, एक साधन होता है जिसके द्वारा गवर्नमेंट मार्केट से बोरो करती है। ये जो बाजार होता है, इस बाजार में पब्लिक भी आती है, हमसे भी उधार लेती है सरकार, इसमें बैंक भी आते हैं, बैंक से भी सरकार उधार लेती है। लेकिन जो उधार लेती है वो किसके थ्रू लेती है, तो इसी सरकारी प्रतिभूति जो आपके सामने है इसी के द्वारा सरकार क्या करती है, मार्केट से पैसे बोरो करती है, उधार आपकी लेती है। जैसे आपको पैसे की जरूरत पड़े तो आप बैंक में जाओगे और बैंक से बोलोगे कि भाई हमें उधार चाहिए, ठीक है।
तो जब आप बैंक के पास जाते हो तो बैंक कहता है कि कुछ गिरवी रखिए, कोई बतौर कोई चीज कोलैटरल बंधक कोई चीज आप रखिए, तब हम आपको उधार देंगे, ठीक है। बैंक ने बोला कि हम 10% ब्याज आपसे लेंगे, लेकिन आपको कोई चीज गिरवी रखनी पड़ेगी तभी हम आपको उधार देंगे, ठीक है। तो आप कोई चीज वहां पे बतौर कोलैटरल रखते हो, गिरवी रखते हो, जमानत रखते हो, तब जाके बैंक आपको उधार क्या करता है, देता है। लेकिन अगर जो भारत सरकार को, मान लो कि मोदी साहब को उधार चाहिए, अभी यहाँ पे भाई गवर्नमेंट अपना खर्चा कैसे चलाती है, आप टैक्स देते हो, ठीक है, आप टैक्स जमा करते हो, उससे गवर्नमेंट अपने खर्चे चलाती है। गवर्नमेंट की अपनी कुछ कंपनीज हैं तो वहां से कुछ लाभ आता है, तो उन पैसों से गवर्नमेंट आपके खर्चे चलाती है, सड़क बनवाती है, ब्रिज बनवाती है, आपके लिए फ्री वैक्सीन लगवाती है, फ्री राशन देती है। इन्हीं सब पैसों से सरकार क्या करती है, आपका अपना काम करती है। लेकिन अगर जो हम जो टैक्स जमा करते हैं, जनरली हम डिले कर देते हैं टैक्स देने में आपका, तो मान लो कि अभी सरकार के पास पैसे नहीं है, उसके टैक्स का कलेक्शन हुआ नहीं है और बीच में सरकार को पैसे की जरूरत पड़ गई, मान लो कि लोगों को वैक्सीन लगवाना है तो उस समय पैसे की जरूरत सरकार को पड़ी, अब सरकार कहां से पैसे लेके आएगी? अब आपके दिमाग में तो यही आएगा कि भाई सरकार तो नोट छापवा सकती है। Good evening to all of you. सरकार नोट छपवा सकती है तो क्यों नहीं नोट ही छाप दे, उधार लेने की क्या जरूरत है? तो भाई ऐसे करेंसी आपकी प्रिंट नहीं होती, क्योंकि आप जरूरत से ज्यादा अगर जो करेंसी प्रिंट कर दोगे तो महंगाई हाथ से क्या होती है आपकी, निकल जाती है। तो नॉर्मल प्रोसीजर नहीं होता है करेंसी को प्रिंट करने का। तो सरकार सोचती है कि हम भी कहीं से उधार लेके अपना काम चला लें, जब हमारा टैक्स आएगा तो हम पैसा विथ इंटरेस्ट ब्याज सहित क्या करेंगे, वापस कर देंगे। लेकिन अब जो सरकार पैसे आपकी लेगी आपकी, जैसे आपके मोदी साहब हैं, उनको उधार चाहिए तो कैसे लेंगे? अब ऐसा तो है नहीं कि वो संसद भवन ही उठा के गिरवी रख दिए उधार के लिए, ठीक है राकेश गुड इवनिंग, संसद भवन उठा के गिरवी रख दिए या अपना घर खेत उठा के गिरवी रख दिए और लोन ले लिए आपके, तो ऐसे तो वो करते नहीं है। तो उनके पास सबसे बढ़िया एक इंस्ट्रूमेंट क्या होता है कि ऐसे ही एक ए फोर साइज पेपर वो क्या करते हैं आपका उठाते हैं, ठीक है, इस पेपर पे सरकार कुछ स्टेटमेंट लिखती है। जैसे मान लो कि सरकार को 100 रुपया मार्केट से उधार चाहिए, तो सरकार ने इस पेपर पे लिखा क्या कि आप हमें 100 रुपया उधार दीजिए, ठीक है। इस पेपर पे सरकार ने लिखा क्या कि इस पेपर की कीमत 100 रुपए है, जो महानुभाव हमें 100 रुपया देंगे, आप हमें 100 रुपया उधार दीजिए, ठीक, और ये पेपर हमसे लेके जाइए, इस पेपर की कीमत कितनी है, 100 रुपया है। तो सरकार इस पेपर पे ये लाइन लिखती है कि इस पेपर की कीमत 100 रुपए है, आप हमें 100 रुपया उधार दीजिए और हमसे ये पेपर लेकर के जाइए, जब हम वापस अपना ये पेपर आपसे लेंगे तो हम आपको कुछ 10% इंटरेस्ट देते हुए 110 रुपया हम आपको वापस करेंगे और आपसे अपना ये पेपर क्या करेंगे, ले लेंगे। ऐसे ही ए फोर साइज क्या होता है, आपका पेपर होता है, ये भौतिक रूप में भी होता है, आपके इलेक्ट्रॉनिक रूप में भी होता है, मतलब वर्चुअल रूप में आपका होता है। तो अभी तो जनरली इलेक्ट्रॉनिक रूप में है, पहले फिजिकल रूप में क्या होता था, मिला करता था, तो अब तो ये लोग इलेक्ट्रॉनिक ही क्या करते हैं, इसको जारी करते हैं। कुछ इसी तरह का देखने के लिए में आता है आपका गवर्नमेंट सिक्योरिटी।
ये मैंने एक इमेज यहाँ पे लगा दिया है, पीडीएफ आपका मिलेगा तो वहां पे इसको जूम करके देख लेना कि किस तरह के स्टेटमेंट इस पे लिखे होते हैं, क्या लिखा होता है। अब मैं अपना डमी वाला जो वर्जन है इसको लेके क्या कर रहा हूं आपका समझा रहा हूं। तो 110 रुपया हम आपको वापस देंगे, यानी 10% सरकार ने इस पे क्या किया, ब्याज दिया। गवर्नमेंट इस पे बहुत बढ़िया इंटरेस्ट क्या करती है, ऑफर करती है। इसीलिए जब भी सरकार पेपर ये बेचती है उधारी के लिए तो लोग इसमें इन्वेस्ट करते हैं, इस पेपर को क्या करते हैं आपका खरीदते हैं। और इसी पेपर को क्या बोला जाता है आपका गवर्नमेंट सिक्योरिटी। इसी को हम सरकारी प्रतिभूति क्या कहते हैं बोलते हैं, या इसका एक और नाम है गिल्ट एज सिक्योरिटी भी क्या कहते हैं इसको बोला जाता है, गिल्ट एज सिक्योरिटी इसी को हम क्या कहते हैं बोलते हैं, गिल्ट एज प्रतिभूति भी इसको क्या कहता है आपका बोला जाता है, गिल्ट एज प्रतिभूति भी हम इसको कहते हैं। इसी सरकारी प्रतिभूति को, गवर्नमेंट सिक्योरिटी को। गिल्ट का मतलब होता है श्रेष्ठ, श्रेष्ठ प्रतिभूति क्या कहता है आपका बोला जाता है। जैसे आप ही हो अपने परिवार में, जैसे देखा होगा कि आप पढ़ाई लिखाई कर रहे हो, आपका छोटा भाई पढ़ाई लिखाई नहीं कर रहा है, तो आपके परिवार वाले आपको गिल्ट की उपाधि दे देते हैं कि मतलब ये मेरा जो बेटा है या बेटी है ये काफी मेहनत से पढ़ाई करते हैं, तो बड़ा रिस्पेक्ट आपको मिलता है। तो जिनको ऐसे रिस्पेक्ट दिया जाता है, जो काफी सिक्योर लोग होते हैं, उनको हम क्या कहते हैं, गिल्ट बोलते हैं। ठीक है, तो good evening sir, not note ज्यादा छापने से रुपए की वैल्यू डाउन हो जाएगी। हाँ, नोट ज्यादा आप छाप दोगे तो मुद्रा बहुत ज्यादा लोगों के पास हो जाता है। जैसे मान लो कि आप ही को किसी ने एक मतलब कि सूटकेस पैसा उठा के दे दिया, तो फिर आपके पास पैसे हो गए ज्यादा, आपने कोई काम वाम तो किया नहीं, ठीक है, आपके पास पैसे आ गए, तो फिर आप उल्टी सीधी चीजों पे खर्च करना शुरू करोगे। एक पिज्जा खाना होगा, दो पिज्जा मंगाओगे, आधा खाओगे आधा फेंकोगे। अब आप रिसोर्स का, संसाधन का मिसयूज करना शुरू कर देते हो और फिर चीजों की डिमांड बढ़ा देते हो, महंगाई क्या होती है आपकी बढ़ जाती है। इसलिए करेंसी प्रिंट बहुत मतलब सावधानी के साथ आपका किया जाता है। मतलब ये भी एक तरह का मनी के जैसे थोड़ा देर के लिए काम में लाया जा, जाता है। ये उधार लेने का एक क्या होता है, इंस्ट्रूमेंट होता है। ये पेपर क्या होता है, एक गारंटी होती है। ठीक है, जब सरकार उधार लेती है तो मैंने बोला कि जब आप जाते हो उधार लेने बैंक में तो आप कोई चीज गिरवी रखते हो, आप वहां पे कुछ गारंटी देते हो, तब बैंक आपको उधार देता है। आप नहीं बैंक का पैसा वापस कर पाए तो फिर होगा क्या कि बैंक वो चीज जो आप गिरवी रखे हो बतौर कोलैटरल, उसको बेच के अपना पैसा वसूल लेगा। तो सरकार अब क्या, कोई चीज तो सरकार के पास है नहीं जो गिरवी रखे, तो सरकार ये पेपर ही लिख के देती है। और एक तरह का समझो कि ये स्टेटमेंट जो होता है सरकार की तरफ से कमिटमेंट दिया जाता है कि भाई हम तुमसे उधार ले रहे हैं, अगर जो जिसने इस पेपर को खरीदा है और सरकार को पैसा दिया है, अगर जो इन फ्यूचर सरकार देने से पैसा मना कर दे तो वो पेपर लेके वो कोर्ट जा सकता है, बोलता है, बोल, बोलेगा वो कि भाई देखो सरकार ने हमसे इतना उधार लिया और सरकार हमें पैसा वापस नहीं कर रही है, तो जो आपका कोर्ट है आपको पैसा दिलवाएगा। तो एक तरह से ये पेपर जो होता है बतौर गारंटी का क्या करता है, काम करता है। Good evening to all of you. और इस पेपर को ही हम क्या कहते हैं, गवर्नमेंट सिक्योरिटी, गिल्ट सिक्योरिटी क्या कहते हैं इसको हम बोलते हैं। ठीक है, और ये जो सरकारी प्रतिभूति होती है, it is issued by both central and state government. यह यह केंद्र और राज्य, केंद्र और राज्य दोनों के द्वारा, दोनों के द्वारा, दोनों के द्वारा जारी किया जाता है, जारी किया जाता है। इसको केंद्र सरकार भी जारी करती है और राज्य सरकार भी क्या करती है आपकी, जारी करती है। It is issued by both central and state government. राज्य सरकार को भी कर्ज की जरूरत है, पैसे की जरूरत है, तो वो भी अपना पेपर ऐसे सरकारी प्रतिभूति जारी करते हैं, मार्केट से उधार लेते हैं। केंद्र सरकार भी जारी करती है, मार्केट से क्या करती है आपकी, उधार लेती है। इसी पेपर के माध्यम से ये दोनों लोग उधार लेते हैं और इनके प्रतिभूति जो बेच के पैसा वो मार्केट से उठाती है वो आरबीआई है। ये दोनों लोगों का काम कौन करती है, आरबीआई करती है। आप ठीक है, ऐसा नहीं है कि आपके निर्मला सीतारमण आपके कनॉट प्लेस पे क्या कर रही है, गवर्नमेंट सिक्योरिटी आपकी बेच रही है। वहां पे जो बेचने का काम होता है आरबीआई का काम होता है। जब हम लोग फंक्शन ऑफ आरबीआई देखेंगे तो वहां पे फंक्शन ऑफ आरबीआई में एक फंक्शन आता है, RBI is the banker of government. RBI सरकार की क्या होती है आपकी, बैंकर होती है। आरबीआई सरकार की बैंकर होती है, यानी बैंकिंग से रिलेटेड भारत सरकार के जो भी फंक्शन होते हैं वो कौन करता है, आरबीआई करती है। तो ये प्रतिभूति भी बेचने का काम किसका है, आरबीआई का। मार्केट से पैसा आरबीआई उठाती है, भारत सरकार को देती है, भारत सरकार अपने खर्चे को चलाती है। फिर जब भारत सरकार के पास उनके टैक्स के पैसे आते हैं या कहीं और से पैसे आते हैं तो वो विथ इंटरेस्ट पैसे को आरबीआई को देते हैं और आरबीआई जिसको भी बेची होती है प्रतिभूति वापस उनको विथ इंटरेस्ट पैसा देती है और ये पेपर क्या करती है, वापस आरबीआई ले लेती है और भारत सरकार को उसका पेपर आप, आपका वापस कर देती है। तो इसी पेपर को सरकारी प्रतिभूति बोला जाता है। इस समय मार्केट में, इस समय मार्केट में आपके दो तरह की गवर्नमेंट सिक्योरिटी क्या है आपके इस समय मार्केट में मौजूद है। ठीक है, मार्केट में दो तरह की सरकारी प्रतिभूति क्या है मौजूद है। मतलब उनको अगर जो देखा जाए तो मार्केट में इक्यानवे दिन से लेके 91 डेज से लेके मार्केट में 40 साल तक की 40 इयर्स तक की प्रतिभूति क्या है आपकी मौजूद है। इक्यानवे दिन से लेके 40 साल, मतलब तीन महीने से लेके 40 इयर्स तक की ये जो प्रतिभूति है इस समय मार्केट में मौजूद है। अगर जो इस प्रतिभूति पे लिखा हुआ समय एक वर्ष है तो जैसे एक वर्ष आपका पूरा होगा, 365 दिन जैसे पूरा होगा, 366 डेज, तीन सौ जो छाछठवां दिन है आपका, ये करेगी क्या आरबीआई, आपका आपका पैसा विथ इंटरेस्ट आपको देगी और आपसे अपना ये पेपर क्या कर लेगी, वापस ले लेगी जो आपको सेल करी थी आरबीआई ने। ठीक है, तो ये जो प्रतिभूति होती है इस पे इसका टाइम लिखा होता है, कितने दिन की ये प्रतिभूति है या कितने महीने की, कितने साल की आपकी प्रतिभूति है। तो मार्केट में जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी इस समय मौजूद है, इक्यानवे दिन से लेकर चालीस वर्षों तक की प्रतिभूति मार्केट में क्या है आपकी मौजूद है। Good evening to all of you.
अब इसी समय को दो भागों में डिवाइड कर दिया जाता है। अगर जो प्रतिभूति यानी उस पेपर पे लिखा हुआ समय इक्यानवे से लेके 91 से लेके 364 डेज है, तीन सौ चौसठ दिन तक अगर जो उस प्रतिभूति पे लिखा हुआ समय है तो उसी प्रतिभूति को गवर्नमेंट सिक्योरिटी को क्या बोला जाता है आपका, शॉर्ट टर्म गवर्नमेंट सिक्योरिटी हम उसको क्या कहते हैं, बोलते हैं। शॉर्ट टर्म सरकारी प्रतिभूति, अल्पकाल सरकारी प्रतिभूति इसको क्या कहता है आपका, बोला जाता है। अल्पकाल सरकारी प्रतिभूति हम उसको बोलते हैं। और इसी को क्या बोला जाता है आपका, टी बिल। इसी को ट्रेजरी बिल भी क्या कहता है आपका, बोला जाता है। ट्रेजरी बिल भी हम इसको क्या कहते हैं, बोलते हैं। अल्पकाल सरकारी प्रतिभूति को ही ट्रेजरी बिल आपका बोला जाता है। ये आपके स्टेट पीसीएस का क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सी ट्रेजरी बिल आपकी होती है, ठीक है। तो ऑप्शन में होगा short term government security, long term government security. तो जो शॉर्ट टर्म गवर्नमेंट सिक्योरिटी होती है, मतलब एक साल से, देखो अर्थशास्त्र में इन द इकोनॉमिक्स सामान्यतः जो अल्पकाल का टाइम होता है वो लेस देन वन ईयर होता है। एक साल से कम का टाइम जो होगा वो अल्पकाल बोला जाता है, और एक साल से ज्यादा का टाइम जो होता है, ये 99.9% केसेस की मैं बात कर रहा हूं कि एक साल से कम का टाइम क्या होता है आपका, शॉर्ट टर्म होता है, और एक साल से ज्यादा का टाइम क्या माना जाता है आपका, लॉन्ग टर्म आपका बोला जाता है। तो आप देख लीजिए इक्यानवे से लेके, देखो मनी एंड बैंकिंग इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यूपीएससी प्रीलिम्स में हर साल फिक्स है कि चार से पांच क्वेश्चन आना ही आना है। तो ये मत देखो कि कितना है, बस पढ़ते जाओ आप, ठीक है। कौन सा चैप्टर चल रहा है आप प्रीवियस लेक्चर देखिए, आपको समझ में आ जाएगा कौन सा चैप्टर है। ये हर लेक्चर के शुरुआत में मैं बोलता हूं, ठीक है। तो इसी को हम कहते हैं क्या, ट्रेजरी बिल इसको बोला जाता है, ठीक है। अगर जो प्रतिभूति पे लिखा हुआ समय एक साल से ज्यादा है, ग्रेटर देन वन ईयर है, तो उसी को कहते हैं हम लॉन्ग टर्म गवर्नमेंट सिक्योरिटी, उसी को बोला जाता है लॉन्ग टर्म गवर्नमेंट सिक्योरिटी, ठीक है। दीर्घकाल सरकारी प्रतिभूति इसको क्या कहते हैं, बोलते हैं, दीर्घकाल सरकारी प्रतिभूति इसको बोला जाता है। अगर जिस पे लिखा हुआ समय एक साल से ज्यादा है, यानी एक साल या चालीस, एक साल से चालीस वर्ष, यानी वन ईयर से लेके फोर्टी ईयर्स तक लिखा हुआ टाइम प्रतिभूति पे है, तो उसको हम बोलेंगे दीर्घकाल सरकारी प्रतिभूति, ठीक है। लॉन्ग टर्म गवर्नमेंट सिक्योरिटी उसको बोला जाता है। और इसी को एक और नाम से हम बुलाते हैं डेटेड गवर्नमेंट सिक्योरिटी, ठीक है। डेटेड गवर्नमेंट सिक्योरिटी, दिनांकीय, दिनांकीय सरकारी प्रतिभूति भी हम इसको क्या कहते हैं, बोलते हैं, डेटेड गवर्नमेंट सिक्योरिटी। सामान्यतः कोई सिक्योरिटी ऐसे एक साल या तीन साल या चार साल के लिए नहीं होती है। जो भी लॉन्ग टर्म की गवर्नमेंट सिक्योरिटी होती है वो पांच से लेकर चालीस वर्ष तक की आपकी सामान्यतः होती है, ठीक है। लेकिन ग्रेटर देन वन ईयर है तो हम लॉन्ग टर्म में उसको क्या करेंगे, काउंट करेंगे आपका। और तीन सौ चौसठ दिन मतलब एक साल से कम का टाइम है तो हम उसको क्या बोलेंगे, शॉर्ट टर्म गवर्नमेंट सिक्योरिटी उसको क्या कहता है आपका, बोला जाता है, ठीक है। तो ये क्या होते हैं आपके, इनके नाम होते हैं। अच्छा यहां पे देखिए, यही जो डेटेड गवर्नमेंट सिक्योरिटी होता है या जिसको लॉन्ग टर्म गवर्नमेंट सिक्योरिटी बोलते हो, इसी को गवर्नमेंट बॉन्ड भी क्या किया जाता है आपका, बोला जाता है। इसी को हम सरकारी बॉन्ड भी क्या कहते हैं आपका, बोलते हैं। ट्रेजरी बिल को सरकारी बॉन्ड नहीं बोला जाता है, दीर्घकाल जो सरकारी प्रतिभूति होती है, लॉन्ग टर्म गवर्नमेंट सिक्योरिटी, इसी को हम क्या बोलते हैं, गवर्नमेंट बॉन्ड आपका बोलते हैं। तो बॉन्ड क्या होता है आपके उधार लेने का एक इंस्ट्रूमेंट होता है जिसको सेल करके मार्केट से क्या किया जाता है, आपका उधार लिया जाता है, या जिसको दे करके हम मार्केट से उधार लेते हैं। आप भी देखे होंगे गांव में लोग क्या करते हैं कि भाई किसी को जब उधार देते हैं तो एक पेपर पे लिखवा के उनका हस्ताक्षर करवा लेते हैं, साइन, कि भैया आपने हमसे उधार लिया है, कभी इन फ्यूचर आप मुकरोगे तो यही पेपर हम लोगों को दिखाएंगे कि इन्होंने उधार लिया था और साइन इन्होंने किया था, तो फिर आपके अगेंस्ट हम जो भी होगा गांव में प्रधान जो है उनसे बात करेंगे या कोर्ट उसी को लेके जाएंगे। तो सेम उसी तरीके से कुछ क्या होता है, ये सरकारी प्रतिभूति आपकी होती है, सरकार इसी तरह से साइन करके अपना जारी करती है और मार्केट से पैसा क्या करेगी आपकी उठाएगी। तो ये रहा सरकारी प्रतिभूति कितने तरह की होती है, तो दो तरह की होती है, short term and long term. Short term less than one year, long term greater than one year को हम क्या कहते हैं आपका बोलते हैं। अप टू फोर्टी इयर्स तक की मार्केट में प्रतिभूति क्या आपकी मौजूद है। इनके जो नाम है ये सब सामने मैं क्या कर दिया हूं, यहाँ पे काउंट करा दिया हूं। अभी तक किसी को कोई प्रॉब्लम हो तो बताइए, सरकारी प्रतिभूति क्या होती है समझ में आया? चलिए यहां तक समझ में आ गया। अब देखो यहां पे अगला जो इसमें आता है आपका पॉइंट, जितने भी आपकी आ, ये सरकारी प्रतिभूति हैं, तो मैंने बोला कि केंद्र सरकार भी इनको जारी करती है और राज्य सरकार भी क्या करती है आपकी जारी करती है। तो केंद्र सरकार जो होती है सेंट्रल गवर्नमेंट आपकी, सेंट्रल गवर्नमेंट, केंद्र सरकार क्या करती है आपकी ट्रेजरी बिल भी जारी करती है, ठीक है, एंड आपकी लॉन्ग टर्म गवर्नमेंट सिक्योरिटी भी क्या करती है आपकी जारी करती है। लॉन्ग टर्म गवर्नमेंट सिक्योरिटी दोनों क्या करती है आपकी केंद्र सरकार आपकी जारी करती है, इशू करती है। लेकिन वहीं पे जो स्टेट गवर्नमेंट होते हैं, राज्य सरकार आपके होते हैं, ये केवल क्या करते हैं आपके, तो ये केवल और केवल जो लॉन्ग टर्म वाली गवर्नमेंट सिक्योरिटी होती है, ओनली ओनली जो दीर्घकाल सरकारी प्रतिभूति है, दीर्घकाल सरकारी प्रतिभूति, इसी को क्या करते हैं ये लोग जारी करते हैं, जो राज्य सरकारें आपकी होती हैं। और इसी को क्या बोला जाता है आपका, इसी को हम एसडीएल बोलते हैं, स्टेट डेवलपमेंट लोन क्या किया जाता है आपका बोला जाता है, स्टेट डेवलपमेंट लोन, ठीक है, राज्य विकास ऋण हम इसको क्या कहते हैं बोलते हैं, राज्य विकास, राज्य विकास ऋण इसको बोला जाता है। जब दीर्घकाल की सरकारी प्रतिभूति राज्य सरकार जारी करके मार्केट से जब उधार लेती है, उसमें आम आदमी भी पैसा निवेश कर देता है, बैंक वाले भी उन प्रतिभूति को खरीदते हैं, पैसा उसमें निवेश करते हैं, तो उसी सरकारी प्रतिभूति को क्या किया जाता है आपका स्टेट डेवलपमेंट लोन आपका बोला जाता है। जैसे आपके जब केंद्र सरकार दीर्घकाल की सरकारी प्रतिभूति जारी करती है तो उसको हम स्पेशल नाम देते हैं गवर्नमेंट बॉन्ड। उसी तरह से जब राज्य सरकार होती है और अपने दीर्घकाल की सरकारी प्रतिभूति लॉन्ग टर्म गवर्नमेंट सिक्योरिटी जारी करके मार्केट से पैसा तीस साल के लिए, बीस साल के लिए, दस साल के लिए जब मार्केट से उधार लेती है तो उसको क्या बोला जाता है आपका एसडीएल, स्टेट डेवलपमेंट लोन उसको हम बोलते हैं, ठीक है। अब एक चीज ध्यान रखना, यहां पे याद रखना, कारण यह है कि इस पे क्वेश्चन बना हुआ है इसलिए एम्फेसाइज कर रहा हूं। अभी मैं क्वेश्चन दिखा रहा हूं दो हज़ार बाईस प्रीलिम्स में आपका, sorry previous year UPSC prelims में आपका क्वेश्चन है, अभी क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट दोनों प्रतिभूति जारी करती है, अल्पकाल भी और दीर्घकाल भी, लेकिन वहीं पे जो राज्य सरकार होती है केवल और केवल लॉन्ग टर्म जारी करती है और उसी को क्या बोला जाता है आपका एसडीएल, स्टेट डेवलपमेंट लोन हम उसको बोलते हैं। अब देखिए यहां पे जब केंद्र सरकार आपकी अल्पकाल सरकारी प्रतिभूति जारी करती है, ठीक है, शॉर्ट टर्म गवर्नमेंट सिक्योरिटी जब ये इशू करते हैं तो शॉर्ट टर्म गवर्नमेंट सिक्योरिटी जो होती है, अल्पकाल सरकारी प्रतिभूति, it is always discounted, it is always discounted. इसको हमेशा क्या किया जाता है आपका बट्टा किया जाता है, इसको हमेशा बट्टा किया जाता है। और वहीं पे जब दीर्घकाल की सरकारी प्रतिभूति जारी होती है, long term government security, long term दीर्घकाल सरकारी प्रतिभूति जब आपकी गवर्नमेंट सिक्योरिटी जारी किया जाता है तो इट इज ऑलवेज, ठीक है, issued at coupon rate, coupon rate, इसको हमेशा कूपन दर पे क्या किया जाता है आपका जारी किया जाता है। कूपन दर, ये भी एक तरह के ब्याज दर ही होते हैं, बस यहां पे थोड़ा सा फैंसी सा नाम दे दिया गया है आपका। अच्छा राकेश, चलिए बढ़िया है। ये भी कूपन रेट हो गया चाहे डिस्काउंट रेट हो गया, ये भी ब्याज दर ही होता है, इंटरेस्ट रेट ही होता है, बस यहाँ पे थोड़ा सा फैंसी सा नाम क्या किया गया आपका दिया गया है। अब देखो ये डिस्काउंट क्या होता है और ये कूपन रेट आपका क्या होता है। तो जैसे सौ रुपए की प्रतिभूति है, गवर्नमेंट सिक्योरिटी सौ रुपए की सरकार क्या कर रही है, जारी कर रही है, उसको मार्केट से सौ रुपया क्या करना, उधार लेना है। तो जब वो डिस्काउंट रेट पे जारी करती है ना इसको, तो अगर जो ये शॉर्ट टर्म की गवर्नमेंट सिक्योरिटी है तो इसके साथ कंडीशन यही होता है कि इट इज ऑलवेज डिस्काउंटेड, ये हमेशा क्या होता है आपका डिस्काउंट किया जाता है, ठीक है। तो डिस्काउंट जब बेचेगी वो, तो ये जो सौ रुपया आप देख रहे हो ना, इसी को कहते हैं फेस वैल्यू, इसी को सिक्योरिटी का क्या बोला जाता है आपका फेस वैल्यू, अंकित मूल्य इसको क्या कहते हैं बोलते हैं, ठीक है। यानी इस पे जो लिखा गया मूल्य है कितना है आपका, सौ रुपया है, ठीक है। तो जब अगर जो मान लो कि ये अल्पकाल की सरकारी प्रतिभूति है तो ये डिस्काउंट की जाएगी, तो सरकार बोलती क्या है कि इसको हम डिस्काउंट करके बेच रहे हैं, आप हमें केवल अंठानवे दशमलव दो रुपए क्या करिए, अंठानवे दशमलव दो शून्य रुपए आप हमें दे दीजिए, यानी अंठानवे रुपए बीस पैसा आप हमें दे दीजिए और ये प्रतिभूति लेकर के जाइए। जब हम वापस आपसे प्रतिभूति ये खरीदेंगे तो हम आपको सौ रुपया क्या करेंगे, पे करेंगे और ये प्रतिभूति क्या करेंगे आपसे ले लेंगे। तो भैया ये जो डिस्काउंट किया गया है एक रुपए अस्सी पैसे का डिस्काउंट करके सरकार ने बेचा, तो आप जब खरीदोगे, जैसे मान लो कि आप कोई व्यक्ति ए हो, ए ने क्या किया आपका, इस प्रतिभूति को अंठानवे दशमलव दो जीरो में खरीदा, और जब ए से वापस सरकार अपनी ये प्रतिभूति लेगी, मान लो कि ये प्रतिभूति कितने दिन की है, इक्यानवे दिन की है, 91 डेज की ये प्रतिभूति आपकी है, इक्यानवे दिन की है ये आपकी, ठीक है। तो जैसे इक्यानवे दिन पूरा होगा, यानी तीन महीने जैसे पूरे होंगे, तो सरकार आपको आपका पैसा देगी, बोली है कि जितना लिखा हुआ है उतना हम आपको देंगे, लेकिन आप हमसे खरीद के ले जाओ कितने में, अंठानवे रुपए में ही ले जाओ। तो जब वो आपको सौ रुपया तीन महीना बाद देगी, तो आप देखोगे कि हमने तो केवल अंठानवे रुपया बीस पैसा ही क्या किया था आपका, इन्वेस्ट किया था, अब मुझे मिला कितना, सौ रुपया मिला, यानी मुझे एक रुपए अस्सी पैसे का क्या हो गया, फायदा हो गया। यानी उन, उस बंदे को जो बेनिफिट मिला वो कितने का मिला आपका, एक रुपए अस्सी पैसे का। तो अगर जो यहीं पे आप डिस्काउंट रेट निकालो, डिस्काउंट रेट अगर जो निकालो, डिस्काउंट रेट अगर जो आप निकालते हो तो इसको हम कहते हैं बट्टा दर, कितने पे बट्टा किया गया है, ठीक है। बट्टा दर अगर जो निकालते हो आप, रेट हमेशा परसेंटेज में होता है, तो आप ध्यान देना यहां पे उस बंदे ने कितना निवेश किया, अंठानवे दशमलव दो जीरो रुपया क्या किया उसने, निवेश किया। ए ने क्या किया आपका, खरीदा अंठानवे दशमलव दो जीरो में, फायदा इसको कितना हुआ, तो सौ रुपए सरकार ने दिया, तो सौ में से अंठानवे दशमलव दो जीरो घटाओगे तो उस व्यक्ति को फायदा कितना हुआ, एक रुपए अस्सी पैसे का फायदा, फायदा हुआ। और इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है, तो परसेंटेज निकल के आ जाएगा। तो ये उस बंदे को केवल तीन महीने में मिला हुआ है, लेकिन जब रेट निकालते हो तो पूरा वार्षिक होता है ना आपका, तो कहीं ना कहीं जो तीन सौ पैंसठ दिन आपका होता है, तीन सौ पैंसठ को इक्यानवे से डिवाइड करोगे, ठीक है। अभी इस पोर्शन को रहने दो, इस पोर्शन को हटा दो, ठीक है। अब केवल अगर जो आप इतना कैलकुलेट करोगे ना ये, तो टू पॉइंट समथिंग क्या होगा, ये कुछ आएगा, ठीक है, इतना ये जो होगा टू पॉइंट समथिंग, मान लो कि टू पॉइंट आपका सिक्स जीरो के करीब क्या हो गया, परसेंटेज आ गया। केवल मैं इतने की बात कर रहा हूं, इतने की टू पॉइंट सिक्स जीरो आ गया, तो उसको तीन महीने में टू पॉइंट सिक्स जीरो परसेंट का क्या हुआ, प्रॉफिट मिला, ठीक है, टू पॉइंट सिक्स जीरो का उसको प्रॉफिट मिला, यानी उसका जो ब्याज मिला तीन महीने का वो टू पॉइंट सिक्स जीरो मिला। लेकिन जब ब्याज हम स्टैंडर्ड कैलकुलेट करके शो करते हैं तो हमेशा वार्षिक होता है ना, एनुअल होता है, तो तीन महीने का ही टू पॉइंट सिक्स जीरो है उसका। तो जब एनुअल देखोगे तो भाई एक, अ, मतलब क्या कहते हैं कि एक, अ, साल में आपका तीन महीने के हिसाब से चार क्वार्टर हुआ ना आपका, तो जब चार इसको करोगे, ये वैसे टू नहीं होगा, ये टू के, अ, करीब ये होगा, दो परसेंट हम सीधा मान लेते हैं, आप कैलकुलेट कर लेना, मैं दो परसेंट क्या करता हूं इसको मान लेता हूं, ठीक है। तो दो परसेंट को इसको फायदा हुआ, दो से वैसे थोड़ा सा कम ही होगा ये, ठीक है। तो दो परसेंट मैंने इसको क्या कर लिया यहां पे मान लिया, तो टू परसेंट का फायदा उसको केवल तीन महीने में हुआ। तो अगर जो एनुअल आप कैलकुलेट करोगे तो चार क्वार्टर हुए ना, चार तिमाही हुए ना इक्यानवे दिन के हिसाब से, तो जब इसको वार्षिक में कन्वर्ट करोगे तो वही है तीन सौ पैंसठ बत्ते इक्यानवे से आपने डिवाइड किया है, यानी इसका चार गुना अब हो जाएगा। तो यानी इसको ऐसे डिवाइड करोगे तो लगभग चार आएगा, ठीक है, ये लगभग क्या होगा, चार आएगा। तो इसमें चार से मल्टीप्लाई करोगे तो वार्षिक ये लगभग आठ परसेंट के करीब एक्चुअल जो आता है वो 7.35 7.4% के करीब आएगा। मैंने दो माना तो 8% क्या हो रहा है यहाँ पे आ रहा है। 8% उसको वार्षिक ब्याज क्या होगा, मिलेगा। तो बोलेगा कि मेरा जो डिस्काउंट रेट है वो कितना है आपका, 8% है। इसी को आप अपनी भाषा में इंटरेस्ट रेट भी बोल सकते हो, इसी को हम ब्याज दर भी क्या कहते हैं आपका बोलते हैं, इंटरेस्ट रेट भी क्या कहते हैं इसको बोलते हैं, इसी को ब्याज दर हम बोलते हैं। क्योंकि ये लोग फैंसी नाम दिए हैं तो वो डिस्काउंट कर रहे हैं, तो इन्होंने इसको नाम क्या दिया आपका, डिस्काउंट रेट आपका यहाँ पे दे दिया है, ठीक है। तो यही क्या कहलाता है आपका, डिस्काउंट कहलाता है। इस तरीके से ये प्रोसेस होता है। इसी को हम कहते हैं लाभ भी, इसी को ये जो डिस्काउंट रेट, ये जो इतना उसको मिल रहा है, इसी को यील्ड भी यहाँ पे क्या किया जाता है, बोल दिया जाता है लाभ। उस बंदे को लाभ कितने का मिला, तो 8% का लाभ एनुअल मिला। मिला तो उसको 2.60 ही है, लेकिन वार्षिक जब देखोगे तो उसको कहीं ना कहीं मान लो कि वो हर 3 महीने में सिक्योरिटी नई नई खरीद रहा है, तो उसी पैसे से वो एक साल में 8% का लाभ क्या करेगा, वो कमा लेगा आपका। तो इस तरीके से उसका यील्ड इसी को क्या कहता है आपका, बोला जाता है। अब समझ में आया ये कैसे डिस्काउंट आपका होता है और डिस्काउंट रेट कैसे हम निकालते हैं। हमेशा short term government security discount की जाती है और जितनी भी लॉन्ग टर्म गवर्नमेंट सिक्योरिटी होती है ये कूपन रेट पे आपकी दी जाती है। अभी मैं कूपन रेट पे आ रहा हूं, ठीक है। यील्ड मतलब होता है लाभ, लाभ बोलो, डिस्काउंट रेट बोलो, ब्याज दर बोलो, सब एक ही है आपका, ठीक है। हाँ, अब आगे बढ़ते हैं हम लोग कूपन रेट। अगर जो ये एक साल से कम की प्रतिभूति होती है तो इट इज ऑलवेज डिस्काउंटेड, लेकिन एक साल से ज्यादा की है, मान लो कि प्रतिभूति हो गई आपकी 2 साल की, खैर 2 साल की होती नहीं है, 5 साल से स्टार्ट होती है लॉन्ग टर्म जो होती है, तो मैंने 2 साल मान लिया फॉर एग्जांपल। यही 100 रुपए की प्रतिभूति क्या हो गई आपकी, दो, दो साल की हो गई, ठीक है। तो जब 2 साल की प्रतिभूति आपकी जारी होती है तो क्योंकि ये लॉन्ग टर्म की कैटेगरी में आ गया, तो अब इस पे कूपन रेट आपका दिया जाता है। कूपन रेट में सरकार बोलती यह है कि हम 8% वार्षिक आपको कूपन क्या करेंगे, देंगे, ठीक है। और प्रतिभूति की कीमत क्या है, 100 रुपए है। तो जब लॉन्ग टर्म गवर्नमेंट सिक्योरिटी जारी की जाती है तो सरकार बोलती है कि आप डिस्काउंट नहीं करना है, 100 रुपया जो इस पे लिखा हुआ है फेस वैल्यू, वही आपको हमें क्या करना है, देना है। 100 रुपया आप हमें दीजिए और ये पेपर लेकर के जाइए। और ये 2 साल इसका मैच्योरिटी का टाइम है, 2 साल बाद आपको मूलधन क्या मिलेगा, वापस मिलेगा। लेकिन इन 2 सालों तक आपको वार्षिक 8% ब्याज क्या होगा आपका मिलेगा, ठीक है। यही 8% जो ब्याज यहां पे लिखा हुआ है, this is called the coupon rate. इसी को हम क्या कहते हैं आपका कूपन दर यहां पे बोलते हैं। ये भी एक तरह का क्या होता है आपका ब्याज दर होता है। और ये जो कूपन रेट होता है जो 2 साल तक आपको मिलेगा, होता क्या है कि आरबीआई हर 6 महीने पे आपके अकाउंट में पैसा ट्रांसफर करती है। तो जैसे 100 रुपए आपने सरकार को दिया, और आठ परसेंट आपको एनुअल ब्याज मिलना है। तो छह महीना जैसे पूरा होगा, ठीक है, तो भैया एक साल का आठ परसेंट होगा ना, सौ रुपए का आठ परसेंट कितना हो गया, आठ रुपया हो गया। तो वो छह महीने पे आपको चार रुपया दे देंगे आपके अकाउंट में, चार रुपया ट्रांसफर कर देंगे। फिर अगला छह महीना जब होगा, सिक्स मंथ पूरा होगा, तो फिर आपके अकाउंट में चार रुपया वो दे देंगे। तो एक साल का आठ रुपए हो गया, आठ परसेंट ब्याज आपको मिल गया पहले साल का। फिर तीसरा छह महीना जैसे आएगा आपके अकाउंट में चार रुपया आ जाएगा। फिर अगला जो छह महीना आएगा उसमें आपके अकाउंट में चार रुपया क्या करेंगे, डाल देंगे। तो दो साल का आठ आठ परसेंट के हिसाब से सोलह रुपए आपको मिल गए। और दो साल जैसे पूरा होगा, ये जो मूलधन है एज इट इज आपका रहेगा, सरकार उसको सौ रुपया क्या करेगी, वापस कर देगी। ब्याज तो वो पहले ही आपको क्या कर चुकी है, दे चुकी है। तो this is called the coupon rate. तो हमेशा जो लॉन्ग टर्म दीर्घकाल सरकारी प्रतिभूति होती है वो कूपन दर पे आपकी दी जाती है, और शॉर्ट टर्म गवर्नमेंट सिक्योरिटी होती है हमेशा क्या होती है, डिस्काउंट कर दी जाती है। और ये कहीं किताबों में बहुत कंफ्यूजिंग आपका लिखा हुआ है। सिंपल आरबीआई के वेबसाइट पे जाइए, आरबीआई ने बहुत अच्छे से आपको ये चीजें समझाई हुई हैं किस तरह से वो जारी करती है अपनी शॉर्ट टर्म और long term government security. Book मैंने इसलिए नहीं उठाया, यहाँ पे रेफरेंस दिया, क्योंकि बुक में कंफ्यूजन है, आप भी कंफ्यूज हो जाओगे। तो भाई जो बेच रहा है अपनी प्रतिभूति को, वो जब अपनी प्रतिभूति के बारे में बताएगा तो वो सही इंफॉर्मेशन देगा, वहां पे कोई कंफ्यूजन आपका नहीं होगा। ठीक है, यहां तक किसी को कोई कंफ्यूजन, ये समझ में आया कूपन रेट क्या होता है? किसी को कोई कंफ्यूजन हो तो आप पूछ सकते हो, नहीं तो मैं क्वेश्चन पे आऊं, क्वेश्चन आपको बताऊं। नोट कैसे बनाया जाए, जब ये पीडीएफ आपको मिलता है ना, तो जैसे मैं लिखा हूं ऐसे ही आप अपनी कॉपी पे लिखिए, थोड़ा बहुत अपने तरफ से शब्द यहां पे जोड़ लिया करिए, बस यही नोट्स होता है। आप पूरी किताब लिखोगे तो फिर तो किताब बन जाएगी, नोट्स थोड़ी ना बनेगा आपका। नहीं, Sahana Ansari, long term security discount नहीं की जाती है, वो सीधे आपका उसी रेट पे जो लिखा होता है उसी बेच दी जाती है, उस पे ब्याज दिया जाता है, कूपन रेट जिसको बोला जाता है आठ परसेंट का। ठीक है, और इसमें क्या करते हैं, वो डिस्काउंट करके बेचते हैं, तो जो डिफरेंस होता है वही आपका ब्याज बन जाता है, वही आपका लाभ हो जाता है, यील्ड हो जाता है आपका। यहां पे भी ये जो आपको आठ परसेंट एनुअल मिल रहा है, इसी कूपन रेट को आप यील्ड बोल देते हो, मतलब आपको लाभ हो रहा है। लाभ कितने का हुआ, पहले साल आपको आठ रुपए का हुआ, दूसरे साल आपका क्या हुआ, आपका आठ रुपए का हुआ, टोटल लाभ सोलह रुपए का हो गया आपका। तो ए ने खरीदा इसको, ए ने, तो ए को इतना लाभ क्या हुआ आपका मिला। ठीक है।
एनसीईआरटी जो है आपके, जो अभी मार्केट में नई है, पिछले साल की ही थोड़ा सा उसमें अपडेट किया गया है। इकोनॉमिक्स में तो एकदम नया वाला ही एनसीईआरटी आप चलाइए, पुराना वाले का तो कोई इकोनॉमिक्स में मतलब नहीं, क्योंकि बहुत चीजें चेंज हो चुकी हैं इकोनॉमिक्स में, ठीक है। पुरानी एनसीईआरटी में बजट का जो फोटो होता है वो गलत है, मतलब गलत अब हो गया है, पहले तो सही था, उसमें चेंजेस हुए हैं, तो अब पढ़ोगे तो गलत ही पढ़ोगे उसको। तो नया एनसीईआरटी हमेशा इकोनॉमिक्स में आप प्रीफर करिए, बाकी अदर सब्जेक्ट में ओल्ड एनसीईआरटी चल सकता है, बट इकोनॉमिक्स में तो नई एनसीईआरटी ही चलेगी। अच्छा, ये जो सरकारी प्रतिभूति होती है ना, ये ट्रेडेबल होती है, मतलब किसी और को भी आप सेल कर सकते हो, आपको पैसे की जरूरत पड़ गई तो। तो जैसे मान लो कि व्यक्ति ए ने इसको अंठानवे रुपए में खरीदा था, अंठानवे दशमलव दो जीरो में, इसको बीच में पैसे की जरूरत पड़ गई दो महीने बाद ही, ठीक है, तो ये क्या कर सकता है कि किसी व्यक्ति बी को ये उठा के सेल कर सकता है। बी ए को उठा के बी को सेल कर देगा, ए बोलेगा कि देखो अंठानवे दशमलव दो जीरो में मैंने खरीदा था, ठीक है, और तुम ऐसा करो कि मुझे अंठानवे रुपए ही क्या करो पे कर दो, मुझे अभी पैसों की जरूरत है, चलो मैं बीस पैसे का घाटा सह लेता हूं, तुम अंठानवे ही पे कर दो और ये प्रतिभूति लेके जाओ। तो बी वाला इसको अंठानवे में क्या कर लेगा, खरीद लेगा। और जब सरकार क्या करेगी, वापस खरीदेगी, तो वो पैसा वो किसको देगी, गवर्नमेंट, गवर्नमेंट वो बी को पैसा देगी, क्योंकि गवर्नमेंट को या आरबीआई को इससे मतलब नहीं है कि आप किसको सेल कर रहे हो प्रतिभूति को, आप जिसको ले जाके चाहो सेल कर दो, बस वहां पे आरबीआई के उसमें अपडेट हो जाएगा कि ये प्रतिभूति किसी और बी को बेची जा चुकी है, उसका अकाउंट इनके पास अपडेट हो जाएगा। जब भविष्य में वापस आरबीआई अपनी प्रतिभूति लेगी ना, तो पैसा किसको देगी, बी को देगी, सौ रुपए देगी बी को, तो बी को तो दो रुपए का फायदा हो गया। ये लेके जाता तो क्या होता आपका, इसको एक रुपए अस्सी पैसे का ही फायदा होता, उसको दो रुपए का होता। तो इस तरह से भी प्रतिभूति क्या होती, बेच दी जाती है मार्केट में। तो मतलब आपने खरीदा तो आप किसी और को बेच सकते हो, बी को बीच में पैसे की जरूरत पड़ गई तो सी को भी क्या कर सकता है आपका, सेल कर सकता है, ठीक है। यानी जो सरकारी प्रतिभूति होती है ना आपकी, इसको आसानी से कैश में कन्वर्ट किया जा सकता है, ठीक है। ये भी लिक्विड होता है, ये भी क्या होता है आपका, लिक्विड होता है। ये संपत्ति हो गई ना आपकी, अगर जो आपने प्रतिभूति खरीद के रखा, इसमें निवेश किया, तो ये एक तरह की आपकी संपत्ति हो गई, ठीक है। तो आप चाहो तो उसको फिर से कैश में कन्वर्ट कर सकते हो, कैश में आप रूपांतरित कर सकते हो। अब इस पे क्वेश्चन देखो, यूपीएससी ने पूछा हुआ जो क्वेश्चन है वो मैं आपके सामने लेके आ रहा हूं। यहाँ पे क्वेश्चन ये है, कब का है, तो यूपीएससी 2018 का क्वेश्चन है ये, 2018 का। इसका आंसर दीजिए आप लोग, 2018 का क्वेश्चन है ये।
अरे महँगाई बढ़ गई है तो नोट छापोगे तो और महँगाई बढ़ जाएगी ना। नोट छापना मतलब मनी सप्लाई को आपने बढ़ा दिया, मुद्रा आपूर्ति को बढ़ा दिया। अब मुद्रा आपूर्ति जब बढ़ेगी तो लोग और खरीदेंगे, और खरीदेंगे तो मांग बढ़ेगी, मांग बढ़ेगी तो महँगाई बढ़ जाएगी। जैसे जिम्बाब्वे के साथ हुआ, जिम्बाब्वे ने यही किया ना, इतना ज्यादा नोट प्रिंट कर दिया कि लोगों के पास पैसे ज्यादा हो गए। एक एक बोरा सामान पैसा लेके जाते थे रुपए, ठीक है, वहाँ की जो करेंसी जिम्बाब्वे की आपकी जो डॉलर वहाँ की चल रही थी जिम्बाब्वे की करेंसी, वो लेके जाते थे और आधा किलो एक किलो ऐसे करके आलू या दूध लेके आ रहे हैं, यह हालत होती थी। तो करेंसी प्रिंट कर दोगे तब तो महँगाई हाथ से निकल जाएगी। अरे भाई आपके पास ही पैसा आ जाए तो आप उसको अनर्गल खर्च करोगे। चीजों का उत्पादन तो वही है जो चीजें मार्केट में आ रही है उत्पादित होके, ठीक है, वो तो वही है। और आप क्या करोगे, उसकी डिमांड बढ़ा दोगे, पैसे आपके पास ज्यादा आ गए तो भाई जाहिर सी बात है जब वस्तुओं की मांग बढ़ेगी, एक सामान को खरीदने के लिए दस लोग जाएँगे तो दुकानदार भी सोचेगा कीमत बढ़ाओ, डिमांड क्या हो गई आपकी बढ़ गई, अपने आप ही महँगाई बढ़ जाएगी। एस एस बाइकर ने आंसर दिया इसका सी। फिर उसके बाद सुजीत ने आंसर दिया ए। श्रीलंका तो कर्ज के जाल में फंसा हुआ है। सुनील कुमार ने सी दिया, लबसना ने आंसर डी दिया, मोनू ने सी दिया, कटियार ने डी दिया आंसर। नहीं, नोट छापोगे पार्वती शर्मा तो श्रीलंका अपनी करेंसी छापेगा ना, और उसका उधारी डॉलर में है, तो अब डॉलर कहाँ से देगा वो? आप अपनी करेंसी जितना मन करे उतना छाप लो, लेकिन किसी अन्य देश से उधार लियो तो उसको तो डॉलर में आप चुकाओगे ना पैसे को, वो तो आपकी करेंसी लेगा नहीं, तो फिर कैसे चुकाओगे पैसे? बी सी ऐसे करके डी आंसर आ रहा है, मतलब हर ऑप्शन मुझे मिल गया आंसर में। अब देखते हैं क्या होगा आपका। कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, निम्नलिखित कथनों पर विचार कर दिए। क्या the Reserve Bank of India manages and services government of India security but not the state government security, ठीक है, पहला ही ये लाइन गलत हो गया, ये दोनों की सिक्योरिटी को क्या करता है आपका, मैनेज करता है, ठीक है, एज पर आरबीआई वेबसाइट ये दोनों की सिक्योरिटी को मैनेज करता है, ठीक। वर्तमान में उनतीस राज्यों के साथ आरबीआई का अनुबंध है, उनतीस राज्यों की प्रतिभूति आरबीआई क्या कर रही है, बेच रही है इस समय, ठीक है। तो आपका लगभग सारे राज्यों की सिक्योरिटी क्या हो रही है, आरबीआई मैनेज कर रही है आपकी। तो भाई ये तो पहला ही क्या हो गया, गलत हो गया, यानी ए पहला जहाँ होगा वो आंसर आपका क्या होगा, आ, मतलब <clears throat> गलत होगा, ठीक है। तो ये केंद्र और राज्य दोनों का करता है। तो यानी ये तो ऐसा ही कैंसिल हो गया आपका, ये भी कैंसिल हो गया। बी और सी में से क्या होगा आपका, एक आंसर होगा, ठीक है। तो अब देखिए, treasury bill are issued by the government of India and there is no treasury bill issued by the state government, ठीक है, ये कथन सत्य है। दो जहां पे भी होगा वो करेक्ट है आपका, यानी सीधे एलिमिनेशन से ही आपका आंसर सी निकल के क्या हो गया, आ गया। आंसर क्या होगा आपका, सी होगा। तीसरा सोचने की जरूरत ही नहीं है, चाहो तो पढ़ लो इसको। Treasury bill offered are issued at the discount rate at par value, ठीक है। प्रस्तावित ट्रेजरी बिल समूल्य से छूट पर जारी की जाती है। तो जो पार वैल्यू, जो उस पर फेस पार वैल्यू जो लिखा हुआ है, इसी को अंकित मूल्य भी कहते हैं, तो उसी में डिस्काउंट किया जाता है। तो ये भी कथन सत्य है, यानी सी हो जाएगा आपका आंसर, टू एंड थ्री। ये समझ में आया क्वेश्चन आपका? अब जाना यूपीएससी पे भी क्वेश्चन रेज कर देना कि तुमने पार वैल्यू क्यों लिखा, आरबीआई ने तो इस पे फेस वैल्यू लिखा हुआ है, तुम गलत हो, ठीक है। तो फिर यूपीएससी आपको ढंग से समझाएगी यहाँ पे। ये जो चारों आपके बेसिक कंसेप्ट हैं ये आपके अब हो गए। मनी डिपॉजिट, मनी सप्लाई, जितना मौद्रिक नीति में हम क्या करेंगे आपका यूज करेंगे, ठीक। मॉनेटरी पॉलिसी में जितना भी बेसिक कंसेप्ट है आपका, ये आपका हो गया, ठीक। अब हम मौद्रिक नीति की क्या करेंगे, शुरुआत यहां पे करेंगे, ठीक है। तो अब हम आते हैं मौद्रिक नीति क्या होती है, और इन सारे कंसेप्ट का इस्तेमाल, इन सारे शब्दों का यूज हम मौद्रिक नीति मॉनेटरी पॉलिसी में अब करेंगे। तो हम आते हैं मौद्रिक नीति क्या होती है और मौद्रिक नीति के द्वारा कैसे आरबीआई मनी सप्लाई को कंट्रोल करते हुए, ठीक है, मनी सप्लाई को कंट्रोल करते हुए आपके महंगाई और ग्रोथ, समृद्धि को क्या करती है, आपकी नियंत्रित करती है, ठीक। तो हेडिंग होगी आपकी मॉनेटरी पॉलिसी, मॉनेटरी पॉलिसी, मौद्रिक नीति। क्या होती है मौद्रिक नीति? तो पहला पॉइंट आता है target of monetary policy is, target of monetary policy is to control, to control Money supply, to control money supply and credit in the economy, ठीक है। मौद्रिक नीति का लक्ष्य अर्थव्यवस्था में मुद्रा आपूर्ति, मुद्रा आपूर्ति और साख का नियंत्रण है। अब साख भी बोलते हैं, ऋण भी बोलते हैं, ठीक है। तो वहां जाके किसी का गला मत पकड़ लेना, हम तो साख पढ़े थे, तुमने ऋण कैसे बोल दिया, ठीक है। तो साख भी बोलते हैं, ऋण भी बोलते हैं, ठीक। तो अर्थव्यवस्था में जो लक्ष्य होता है मौद्रिक नीति का, वो मुद्रा आपूर्ति को नियंत्रित करना होता है और साख को, लोन को नियंत्रित करना होता है कि क्रेडिट जो लोन है किस क्षेत्र में लोन ज्यादा जाए, कहां पे लोन कम जाए, अगर जो लोन बढ़ रहा है तो लोन को क्या किया जाए, आपका घटाया जाए। इस तरीके से वो क्रेडिट को क्या करते हैं, कंट्रोल करते हैं। और साथ ही साथ जो लोगों के पास पैसा है, मुद्रा आपूर्ति है, उसको भी मौद्रिक नीति के द्वारा क्या किया जाता है, आपका नियंत्रित किया जाता है। मनी सप्लाई एंड क्रेडिट को क्या करती है, हिट करती है आरबीआई। जैसे ही मनी सप्लाई, मुद्रा आपूर्ति, हमारे और आपके बीच जो पैसे हैं उसको जैसे कंट्रोल करती है आरबीआई, तुरंत इसका जो ऑब्जेक्टिव होता है वो फुलफिल होना शुरू हो जाता है। तो टारगेट जो होता है वो मनी सप्लाई और क्रेडिट को नियंत्रित करना होता है, लेकिन जो ऑब्जेक्टिव होता है मॉनेटरी पॉलिसी का, या आरबीआई का जो प्रिएम्बल है, जो प्रस्तावना है आरबीआई का, वहां पे जाके आप क्या करो, देखो तो ये डेफिनेशन आपको मिलेगी। और इसी प्रस्तावना से 2022 प्रीलिम्स में क्वेश्चन क्या हुआ था आपका, बना था, ठीक है। जो उद्देश्य होता है इस मौद्रिक नीति का आपका, अच्छा अब कैसे आपूर्ति को मॉनेटरी पॉलिसी जो सॉरी मुद्रा आपूर्ति कैसे नियंत्रित करती है, वो चीजें आपकी आगे क्या होंगी, आएंगी, ठीक है। क्या पार्वती आपका क्या डाउट है, लिखिए। मौद्रिक नीति का जो उद्देश्य होता है वो इन्फ्लेशन, ठीक, इन्फ्लेशन एंड ग्रोथ को, ग्रोथ को नियंत्रित करना होता है। महंगाई, ठीक, महंगाई और समृद्धि को क्या करना होता है आपका, नियंत्रित करना होता है, ठीक है। महंगाई और समृद्धि को नियंत्रित करना होता है। यह क्या होता है आपका उद्देश्य होता है मौद्रिक नीति का। तो ध्यान रखना, आरबीआई अपने टारगेट को क्या करती है, हिट करती है। जैसे वो मनी सप्लाई को कंट्रोल करती है, महंगाई और समृद्धि जो जीडीपी ग्रोथ है अपने आप ही ऊपर नीचे होना क्या हो जाता है, स्टार्ट हो जाता है। जैसे आपका टारगेट क्या है, पढ़ाई करना है, जैसे आप पढ़ाई शुरू करोगे, पढ़ाई आपकी बेहतर हो रही है, तो उद्देश्य क्या है आपको, यूपीएससी क्रैक करना है, आपको आईएएस बनना है, आपको आईपीएस बनना है, ब्यूरोक्रेट्स आपको बनना है। तो जैसे आप अपने टारगेट को हिट करोगे, टारगेट जैसे आपका पूरा होगा, तुरंत आपका जो उद्देश्य है वो फुलफिल हो जाएगा।
आप एग्जाम को क्रैक करोगे, आपको आपकी नौकरी क्या होगी, मिल जाएगी। अगर जो टारगेट ही आप मिस कर दिए, पढ़ाई ही नहीं कर रहे हो, तो फिर उद्देश्य आपको कभी आपका पूरा नहीं होगा। तो टारगेट जो होता है हमेशा सामने होता है, डायरेक्ट होता है, और जो ऑब्जेक्टिव होता है हमेशा उसके पीछे छुपा होता है। उद्देश्य हमेशा क्या होता है, इनडायरेक्ट होता है और प्रत्यक्ष होता है आपका। तो आरबीआई का जो उद्देश्य है वो महँगाई और समृद्धि को क्या करना है, नियंत्रित करना है। लेकिन कैसे नियंत्रित करती है, तो मुद्रा आपूर्ति और ऋण को नियंत्रित करते हुए वो महँगाई और समृद्धि को क्या करती है, आपकी कंट्रोल करती है। उसका फोकस यहां पे होता है। जैसे इसको हिट करेगी अपने आप ही ये दोनों चीजें ऊपर नीचे होना क्या होंगी, शुरू हो जाएंगे। और कैसे होती हैं, आप भी आगे जब हम मौद्रिक नीति के टूल्स को देखेंगे, जब उनके यंत्र को देखेंगे मौद्रिक नीति के, तो आपका अपने आप क्या हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा किस तरीके से आरबीआई यहां पे मुद्रा आपूर्ति को नियंत्रित करते हुए महँगाई और समृद्धि को क्या करती है, आपकी नियंत्रित करती है। और मौद्रिक नीति जारी कौन करता है, तो मॉनेटरी पॉलिसी जो होता है it is issued by central bank of the country. हमारी सेंट्रल बैंक कौन है आपकी, आरबीआई है। तो यह आरबीआई के द्वारा जारी किया जाता है on the bi monthly basis. हर दो महीने पे साठ दिन पे मौद्रिक नीति क्या होती है आपकी, जारी की जाती है। जैसे अभी अगस्त में आई थी आपकी मौद्रिक नीति, ठीक है। फिर आगे जब आपका आएगा मॉनेटरी पॉलिसी तो दो महीने बाद जस्ट अक्टूबर के फर्स्ट वीक में क्या होगी, मॉनेटरी पॉलिसी आएगी। पूरा अगस्त, पूरा सितंबर अक्टूबर के पहले हफ्ते में आएगा, ठीक है। फिर उसके बाद अक्टूबर के बाद पूरा अक्टूबर, पूरा नवंबर, दिसंबर के फर्स्ट वीक में मॉनेटरी पॉलिसी क्या होगी आपकी आएगी। हर दो महीने पे क्या होता है आपका मौद्रिक नीति साठ दिन पे आपकी जारी की जाती है। इन केस ऑफ इमरजेंसी हो सकता है कभी ऐसी स्थिति आ जाए तो आरबीआई दो महीने से पहले ही मौद्रिक नीति को क्या करती है, जारी कर देती है। अभी जैसे मई के महीने में हुआ था, बहुत ज्यादा महँगाई बढ़ गई थी, तो मॉनेटरी पॉलिसी आनी थी जून में, आरबीआई ने उसको मई में ही क्या कर दिया था आपका, जारी कर दिया था, ठीक है। तो इस तरीके से मौद्रिक नीति दो महीने पे आपकी आती है। डॉलर की वैल्यू ज्यादा क्यों है अदर करेंसी के कंपेयर में? पार्वती शर्मा, ये टॉपिक आएगा आपका एक्सचेंज रेट, मैं आपको पढ़ाऊंगा इसी ट्वेल्थ एनसीईआरटी में, वहां पे ये कंसेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा, वो यहां का भी टॉपिक नहीं है आपका, ठीक है। तो इस तरीके से ये मौद्रिक नीति साठ दिन पे जारी की जाती है। पहले जो मौद्रिक नीति भारत में आया करती थी वो पैंतालीस दिन पे आती थी, ठीक है। इसको उर्जित पटेल कमेटी बनी थी। उर्जित पटेल आरबीआई के डिप्टी गवर्नर पहले रहे, बाद में गवर्नर बने आपके। तो उर्जित पटेल समिति बनी थी आपकी, उर्जित पटेल समिति। जब रघुराम राजन दो हज़ार तेरह में गवर्नर बने थे आरबीआई के, तो उन्होंने दो हज़ार तेरह में दो समितियां बनाई थी। एक थी उर्जित पटेल कमेटी, दूसरी थी नचिकेत मोर कमेटी। उर्जित पटेल से बोला यह था कि आप मौद्रिक नीति को बेहतर करने के लिए सुझाव दीजिए। नचिकेत मोर से यह बोला था कि भारत में बैंकिंग व्यवस्था को बेहतर करने के लिए आप क्या करें, सुझाव दें।
दोनों कमेटी ने रिपोर्ट अपनी जनवरी 2014 में रिपोर्ट को सबमिट करी, ठीक है। उर्जित पटेल ने तमाम सुझाव दिए, लगभग उनके सारे सुझाव एक एक करके आरबीआई ने माना, उनको प्रभावी किया, इंप्लीमेंट किया। वो एक एक सुझाव आपके आगे आएँगे, जैसे जैसे वो आएँगे वैसे वैसे मैं बोलूँगा कि ये उर्जित पटेल कमेटी का सुझाव था जिसको इन्होंने क्या किया, आपका स्वीकार किया, एक्सेप्ट किया। तो उनका पहला जो सुझाव था आपका, जो यहाँ पे हमारे सामने आया है, वो यही था कि मौद्रिक नीति 45 दिन की जगह पे क्या कर दीजिए आप, 60 दिन पे कर दीजिए, 60 डेज पे क्या किया जाए आपका, जारी किया जाए। तो इसको उस समय के जो गवर्नर थे रघु, ठीक है, रघु ने इसको क्या किया, स्वीकार किया, और तब से मॉनेटरी पॉलिसी 60 दिन पे आनी क्या हो गई, शुरू हो गई। उर्जित ने यही लॉजिक दिया था कि हम 45 दिन पे मौद्रिक नीति को जारी कर देते हैं, अर्थव्यवस्था अभी अपना कमर सीधा करती नहीं, तब तक दूसरा झटका उसको हम क्या करते हैं आपका दे देते हैं। तो इस तरीके से हमारी अर्थव्यवस्था संभल नहीं पाती। जैसे आप ही हो, एक एग्जाम से निकले नहीं कि जस्ट 15 दिन बाद दूसरा एग्जाम आ जाए, तो अभी आप संभलोगे नहीं, दूसरा एग्जाम का झटका लगेगा, अगला पेपर आपका खराब हो जाएगा और आपको अपनी क्षमता के बारे में पता भी नहीं चल पाएगा कि आपकी क्षमता क्या, आपका टैलेंट क्या है आपका, ठीक है। तो इस तरीके से वो 60 दिन पे मॉनेटरी पॉलिसी आनी शुरू हो गई। उर्जित पटेल कमेटी 2013 में बनी थी, 2014 में इन्होंने रिपोर्ट को क्या किया था आपका, सबमिट किया था। 2014 में रिपोर्ट क्या किया था, सबमिट किया था। और पहला इनका जो सुझाव हमारे सामने जो है वो यही है, 45 से 60 दिन, जो अप्रैल 2014 में ही प्रभावी कर दिया गया था। तब से मॉनेटरी पॉलिसी 60 दिन पे क्या होती है आपकी आती है, और इसका जो टारगेट होता है, जो ऑब्जेक्टिव होता है, वो आपके सामने यहाँ पे लिखा हुआ है। अब कैसे टारगेट को हिट करती है, कौन से वो टूल है, ठीक है, और कैसे अपने ऑब्जेक्टिव को फुलफिल करती है आरबीआई, ठीक, वो चीज हम आगे क्या करेंगे आपका देखेंगे। इस पे देखना, ये जो अभी प्रस्तावना मैंने तैयार किया हुआ है, इसी पे यूपीएससी ने 2022 में, अभी इसी साल का जो प्रीलिम्स है, इसी पे क्वेश्चन क्या किया था आपका, बनाया था। In India which one of the following is responsible for maintaining price stability for controlling inflation, ठीक है, कौन इसमें रिस्पॉन्सिबल है महँगाई को नियंत्रित करने के लिए, ठीक है, जिम्मेदार है। ये 2022 इसी साल के प्रीलिम्स का क्वेश्चन था। आंसर क्या हो गया आपका, D, Reserve Bank of India, ठीक है, आरबीआई क्या करती है आपकी, कंट्रोल करती है। 2022 प्रीलिम्स का क्वेश्चन केवल इसके इंट्रोडक्शन से ही क्या हुआ था आपका, बना था, ठीक है, यहीं से क्या हुआ था आपका, बना था। अब बात आती है कि आरबीआई कैसे मनी सप्लाई को कंट्रोल करते हुए इन्फ्लेशन और ग्रोथ को, महँगाई और समृद्धि को क्या करती है आपकी, नियंत्रित करती है। तो इसके क्या होते हैं, टूल होते हैं, ठीक है। तो अब अगली बात आती है कि टूल्स ऑफ मॉनेटरी पॉलिसी, मौद्रिक नीति के यंत्र जो आरबीआई क्या करती है आपकी यूज करती है। तो there are mainly two types of tool, मुख्यतः दो तरीके के टूल को आरबीआई इस्तेमाल में लाती है, जिसके द्वारा आरबीआई मनी सप्लाई, मुद्रा आपूर्ति को नियंत्रित करते हुए महंगाई और समृद्धि को क्या करती है, नियंत्रित करती है आपकी। तो पहला जो टूल होता है यह है आपका मात्रात्मक टूल, मात्रात्मक टूल या साधन इसी को हम कहते हैं। दूसरा जो होता है आपका गुणात्मक, गुणात्मक टूल या साधन, ठीक है। इन दोनों टूल के द्वारा आरबीआई मुद्रा आपूर्ति को नियंत्रित करते हुए महंगाई और समृद्धि को क्या करती है आपकी, कंट्रोल करती है, ठीक है। अब ये टूल क्यों इसको क्वांटिटेटिव कहा गया, क्यों इसको क्वालिटेटिव कहा गया, ये भी मैं आगे आपको बताऊंगा। इन टूल में कौन-कौन से टूल आपके क्वांटिटेटिव, जैसे रेपो रेट, ठीक है, reverse repo rate, CRR, SLR, ये सब क्वांटिटेटिव में आते हैं। क्वालिटेटिव में आपके मॉरल सुएशन, ठीक है, क्रेडिट रेशनिंग, ये सब टूल क्या होते हैं आपके यहां पे आते हैं। तो वो कौन-कौन से टूल मात्रात्मक होते हैं, कौन-कौन से टूल आपके गुणात्मक होते हैं, ये सब हम लोग अगले लेक्चर में क्या करेंगे, इसको देखेंगे, ठीक है। और क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव का मतलब भी आपको बताऊंगा कि मात्रात्मक और गुणात्मक का क्या अर्थ होता है, क्यों आरबीआई ने अपने टूल का ये नाम आपका दिया हुआ है, ठीक है। तो ये हम लोग आगे के लेक्चर में देखेंगे और आगे के लेक्चर में विथ एग्जांपल मैं आपको बताऊंगा कि कैसे मुद्रा आपूर्ति को कंट्रोल करते हुए आरबीआई महंगाई को क्या करती है आपकी नियंत्रित करती है, समृद्धि को नियंत्रित करती है। अभी तक किसी का कोई क्वेश्चन हो तो प्लीज आप बताइए, ठीक है। चलिए अब आपकी कोई दिक्कत है नहीं, कल मिलते हैं हम लोग, ठीक है।